चलिए गुड़ मॉर्निंग एवरिवन तो अभी हम लोग स्षाट करने वाले हैं एक्मोस्फेरिक रिफ्रैक्षन की एक्मोस्फेर में हमारा रिफ्रैक्षन किस तरह से होता है बहुत ही सिंपल टॉपिक है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर एक बार आप समझ जाओगे कि atmosphere बना किससे है अब बिसा बात है atmosphere में क्या है air अब हवा क्या करता है अलग-अलग layers है तुम लोग जोग्राफिय में भी पड़े हो गए ना कि अलग-अलग atmosphere का layers होता है stratosphere, mesosphere ठीक है troposphere एक्सेक्टर एक्सेक्टर ठीक है तो यह सब चीज हम लोग का क्या है ना अलग-अलग density वाला हवा है वहां पर temperature हर layer पर अलग है हर layer पर density अलग है ठीक है तो इसके वज़े से हमारा जब भी light कोई बाहर से आ रहा होता है तो वो तुम्हारा बहुत ज्यादा reflection सफर करता है ठीक है बहुत ज्यादा reflection सफर करता है जिसके वज़े से हम लोग को बहुत सारा unique phenomena देखने को मिलता है जो आगे हम लोग discuss करेंगे और यह इस तरह का question तुम्हारा mcq में assertion और reason वाला type में questions में आएगा इसलिए बहुत important हो जाता है क्योंकि सबसे hard होई है एक बार अच्छे से इस reasoning part को समझ जाओगे तो हर answer अच्छे से दे पाओगे तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हम लोग को पता है कि we know that light goes from one medium to another medium having different optical density then refraction of light takes place है न अगर अलग-अलग density वाले किसी चीज़ में optical density optical density इस पर याद रखना ठीक है अगर अलग-अलग optical density वाले चीज़ पर light travel करता है तो उसमें bending of light होता है यानिकी reflection होता है यह point सब को पता है ठीक अब यह होता क्यों है यह चीज़ जान लो in the same atmosphere ठीक है इन same atmosphere the we have air layers हवा का layers है ठीक है जिसमें having different optical density और हर layer का density अलग है यह बता चुके हम वही चीज़ है ठीक है अब इसी density जो optical density जो अलग-अलग है इसके वज़े से reflection हो रहा है यह तो पता चल गए हम लोगों को ठीक है the reflection of light caused by earth's atmosphere ठीक है is called atmospheric reflection यह जो earth अगर reflection करवाएगा light का तो उसी को हम लोग atmospheric reflection बोलेंगे ठीक बहुत ज्यादा कुछ complicated topic नहीं है अब बस मेरे को कुछ phenomena देखना है some of the optical phenomena जिसमें से जो nature में actually में होता है तो हम लोग आज चार केस इसमें discuss करने वाले सबसे पहला star twinkle क्यों करता है सबसे पहला कौन सा topic है star why do stars twinkle यह बहुत ही एक प्यारा सा और अच्छा सा topic है इस पर राइम भी बना हुआ है twinkle twinkle little star how I wonder what you are तो इसी पर आते है कभी भी तुम stars को देखोगे न क्या सच में stars twinkle कर रहा होता है sun is also a star क्या sun तुमको twinkle twinkle करते दिखता है कभी नहीं दिखा क्यों नहीं दिखता बाकि का stars भी तो sun क्या ही एक तरह से समझ लो भाई है तो वो लोग क्यों twinkle करता है संग क्योंकि बहुत पास में है एक दम सही एंसर संग क्योंकि बहुत पास में है तो उसका light का intensity इतना ज्यादा होता है कि रिफ्रैक्शन हो भी तो हम लोगों पता नहीं चलता मतलब इतना रिफ्रैक्ट करता ही नहीं लेकिन क्योंकि stars जो sun ही है एक तरह से sun का ही दूसरा रूप है वह लोग बहुत दूर से आ रहा होता है तो उसका light का intensity बहुत ज्यादा रह नहीं जाता ठीक है बहुत हलका सा ही एक समझ लो stream of light जैसा आ रहा हूँ ठीक है अब वो क्या है हमारे हवा में atmosphere में एंटर किया तो जितना अलग-अलग layers में हवा का जो air का layers है उस पे अलग-अलग ठीक एक बार हमको जब यह point पे रहेगा हो सकता इस्टार्स दिखे तो एक बर दिखा फिर क्या हूँ थोड़ा दर का gap हो गया फिर दूसरी बार दिखा तो जब एक बर दिखके gap हो गया तो उसमें को star नहीं दिख रहा उसके बाद फिर से दिखा तो वो जो बार-बार-बा होना डिम होना ब्राइट होना जो दिखता है उसके वज़े से हमें वो ट्विंकल करता हूँ ने जरा आता है क्लियर है कॉंसेप्ट यह इतना सिंपल सा टॉपिक है ठीक है अब इसको अच्छे से समझों की the twinkling of stars reason अगर तुम से पूछेगा twinkle क्यों करता है सीधा सीधी atmospheric reflection ह स्टार्स लाइट उस स्टार का लाइट में atmospheric reflection होता है अब अगला टॉपिक पर आ जाओ the continuously changing atmosphere वही चीज़ हम एक बर बता चुके सौट में क्या होता है अलग-अलग लेवल पर जाता है अलग-अलग जगा पर रिफ्रेक्ट करता है ठीक है तो यह the continuously changing atmosphere चेंजिंग एट्मोस अचेंज हो रहा है उस light के लिए स्टार से आ रहा है ठीक है reflect the light from the stars by different amounts from one moment to the other ठीक है to the other next movement हर मोमें पे वह रिफ्रेक्ट करवा दे रहा है उसको और इसी के वजह से हमें क्या दिखर रहा है इस star twinkle करता हुआ नजर आ रहा है ठीक है श्टार्लाइट दा स्टार लाइट र तो हमारे ये अच्टर और घृटींगों कैते हैं चाहरा है य। twinkle करता हुआ नजर आया ठीक है and the star appears to twinkle at night simple है अब देखिए though the stars twinkle at night but planets do not twinkle at all क्यों planets क्यों नहीं twinkle करता सबसे पहला reason planets को खुद का light ही नहीं होता planets are non-luminous bodies stars are luminous body ठीक है तो इसने sun का भी example लिकलता है देखो इसका answer सीधा है the stars appear very very small to us because they are very far और बेसे बात है बहुत बहुत जागा दूर है ठीक है stars can be considered to be point source of light stars form लोग point source बोलते है दो तरह का source of light होता है point source जो एक बिंदा के जैसा बिंदू के जैसा दीखे और एक extended source जो खीचा हुआ जो अब्जेक्ट के जैसा दीखे अब the continuously changing the continuously changing atmosphere is able to cause variation in the light coming from point size star point size star से वो तो continuously variation करवा देता है light का due to refraction because of which the stars appear to be twinkling ठीक है यह same reason है यह कोई यह reason अभी जाज़ उपर पड़े हो बस इसको थोड़ा सा दूसरे language में यह क्या हमको main answer चाहिए कि planets क्यों नहीं twinkle करता why do planets do not twinkle at all तो इसका answer है the planets appear to be quite big planets क्या है planets बहुत ही बड़ा है actually because they are much nearer to the earth यहां पर planets actually में बहुत close है तभी तो बड़ा बड़ा दिख रह नहीं तो दिखता भी नहीं स्टार्स के जतना दूर रहता अगर planets नहीं तो दिखता भी नहीं दिखता भी बहुत सारा planets जो दूर दूर हो तो दिखता नहीं है solar system के बाहर का planets के आमको visible है यह solar system क्या solar system का end का भी planets हम लोगो visible नहीं होता नॉर्मलाइज है तो दिख जाता है तो दिख जाता है वो अलग बात है तो भी बहुत clear night sky चाहिए तब ठीक है इसलिए हम लोग को बड़ा दिखता है बड़ा क्यों दिख रहा है क्योंकि वो सामने अब वो सामने होने के वज़े से बहुत सारा point source होता है जैसे star खली एक single point source है एक single light का source है एक point के जितना बट planets क्या है ना single point source के जैसा नहीं दिखता वो group of एक तरह से अगर यह planet है तो यह तुम समझे लोग एक point दो इस तरह से धेर सरह groups of point sources दिखता है जब भी कोई group आ रहा होता है देखो इसको पढ़ो एक बर दिमिंग effect produced by some of the point source of light ठीक है in one part of the planet is nullified by the brighter effect produced by the point sources of light in its other part यह समझ में आया नहीं समझ में आया होगा तो हम एक बर फिर से repeat करते हैं अब क्या सिंगल point source रहता है तो वह तो अराम से एक बार dim एक बर bright एक बार dim एक बार bright डिख रहा है मेरे को अब क्या है अगर planet को तुम consider करोगे तो धेर सारा point sources के रूप में consider करोगे अब जब धेर सारा point source है बाबू तो हो सकता है कुछ point source अब एक साथ यह dim और bright नहीं होगा कुछ point source जब dim हुआ हो सकता है दूसरा point source उसमें bright होगा अब दूसरा point जो bright है अभी वह अगले second क्या हो जाएगा dim होगा लेकिन जो पहले dim था वह bright हो गया तो हम लोग को ऐसा hole क्या दिखता है bright ही दिखता है dim और bright का funda काम करता ही नहीं है मतलब ऐसे तुम समझ लो कि तुम लोग बैटे वह हो और तुम लोग को doubts है अब क्या है कि doubts कब सारा खतम हो जाएगा जब सब को common doubts हो ठीक है एक साथ तुम लोग doubts एक ही question पूस दिया तो हम एक question मना के free लेकिन अब आधा बच्चा question number one से 10 पूछ दिया आधा बच्चा तुम लोग 10 से 20 पूछ दिया तो हमको तो पूरा exercise बनाना पड़ जाएगा मतलब मेरा free होने का chances एकदम ना के बराबर होता है गंदा से example था बट उसी तरह समझ लो धेर सारा point में कुछ point हम लेकिन जब वो डिम होगा तो बाकी का जो point है जो point सोर्स बाकी का जो point light है ठीक है point सोर्स है वो लोग ब्राइट हो गया आधा ग्रूप ब्राइट हो गया तो हम लोग को anytime के दिख रहा है ब्राइट दिख रहा हम लोग को डिम होता हुआ दिखा ही नहीं और इसलिए continuous वह लाइट सोर्स हमारे आखों में आता है जिसके वज़ए से हमको पूरा प्लैनेक बिना ट्विंकल के दिखता है और यही चीज़ वह लोगा सन में भी सन तो और ज़्यादा बड़ा है और पास में भी है तो तो और ज़्यादा उसमें यह है क्या बोलते है पॉइंट सोर्स है दिख रहा है अगर सारा लाइट एक साथ बंद करते और एक साथ चालू करते तब यह डीज़ लाइट हो जाता लेकिन आधा बतती आधा लाइट्स हम जला रहे है उसमें आधा उता रहे फिर जब बुजहवड को फिर से जला रहे पुर से जल लाइट बुजहा दे रहे तो हम लोगों continuously life तो दिखेगा भाई डिस्को वाला उसमें feeling नहीं आएगा तो यही follow होता है planets में मेरे को बता हो समझ में आया क्या clear हो गया ना ठीक है बस वो matter करता है अब next question में आते है next reason why the stars seem higher than they actually are star उतना भी दूर नहीं है जितना हमको दिखता है क्यों simple सा बात है बताते हैं एक second खली उपर वाला कुछ छूटा तो नहीं the continuously changing atmosphere is unable to cause यह हो जाएगा main answer मेरा planets वाला का the continuously changing atmosphere is unable to cause variation ठीक है in the light coming from big size planet because the planet does not twinkle at all और इसी के वज़े से continuously changing atmosphere variation नहीं ला पाता क्योंकि बहुत सारा point source के रूप में planet को हम लोग देखते हैं इसलिए वो तुम्हारा twinkle नहीं कर पाता ठीक है अब आते है actual case में तुम लोग यह चीज पढ़ा था swimming pool में reflection वाला example पढ़ा हुआ है क्या कि हम लोग swimming pool के अंदर से अगर कोई चीज को देखेंगे बाहर जैसे अगर बाहर से अंदर देख रहे है पानी के अंदर कोई चीज डाल दो मुड़ा हुआ कब दिखेंगा जब तुम आधा डाली और आधा बाहर तुम कोई गुट्टा को गुट्टा चीज complete चीज को इमर्ज कर दो पानी में तो वह जेतना अंदर होता है उससे थोड़ा सा उपर दिखता है और अगर हम लोग हावा में उस अबजेक्ट को रखेंगे और हम लोग अपना मूँ पानी में डाल के उसको देखे अरे चैसमा लगा के देख ले ना ठीक है वाइट वाला गॉगल वह पूरा जो पैक हो जाता है जिसके पानी नहीं स्विमर्स लोग डाइवर्स लोग यू बाहर से पानी के अंदर देखते है रेर टू डेंसर जहांक रहे होते है तो हम लोग को क्लोजर अपियर होता है देंसर टू रेर जहांक रहे होते है तो हम लोग को फार अपियर होता है यही फेनोमेना हम लोग को प्लानेट में प्लानेट से अंदर हम लोग अर्थ से बाहर का इस्टार्स देखने में होता है बाहर का इस्पेस और इस्पेस क्या है वैक्यूम मतलब रेर एर मीडियम और हम लोग पहले हम समझा देते हैं उसके बाद आते हैं बुक्स में क्या लिखा हुए देखो इस तरह से होता है एक्षल पोजिशन है यह ठीक है यह आया हमारे अर्थ में ठीक है एट्मोस्पेर के वज़े से थोड़ा सा बैंड कर गया इसको जाना ऐसे चाहिए था ठीक है बट यह बै सुमें भोला बाला ठीक है तो हम लोग को यह एपियर जिस पॉइंट से सीधा हम लोग का जिस पॉइंट पे घुसा उसी पॉइंट को सीधा कर देता है तो यह एपियर करता है उस पॉइंट पे सीधा सा कॉमन सेंस ठीक है यह चीज़ समझ में आया अब देखो इसको then they actually are अब इसको समझने के लिए यह समझ लो light from a star is refracted as it leaves space जैसे ही वो space को छोड़के हमारा प्रित्वी पे घुसता है and enters the earth atmosphere तो light में कैसा change आया rarer to denser ठीक है हम लोग कहां से देख रहे हैं denser to rarer ठीक है तो उसमें मुडाव आएगा रिफ्रेक्शन होगा जैसे इस पेस से अर्थ में घुसा ठीक है optically ज्यादा dense medium में एंटर कर गया है अब लाइट ठीक है so higher up in the sky is rarer but the nearer the earth surface is denser भी एक additional point है अगर तुम उपर एकदम जो जितना लेयर से उपर का लेयर का बात करोगे ना atmosphere का वो सब तो rarer होता है लेकि जैसे जैसे हम लोग close आते जाते हैं मीचे का हवा ज्यादा dense होता है और ठंडा में यह चीज़ और हो जाता है ठंडा में density बढ़ जाता है एयर का अब यह चीज़ कैसे प्रूफ कर सकते हो वो अलग केस हो गया लेकिन कभी देखना फॉग ज्यादा जमता है ठंड में क्यूं क्यूंकि उस समय ठंड के वज़े से एयर का density क्या हो जाता है बढ़ जाता है और हावा उपर उठ नहीं पाता जादा चूला वगेरा भी जलता होगा अगर जैसे खोईला वाला चूला जलाओगे दुआ जो निकलता है वो देखना एक लेवल पे ही आके ठंड के मौस में गर्मी में मस तेकना मोड़ जाएगा पूरा उपर ठंड में उल्टा हो जाता ह अब सीधा सा बात उपर का हवा रेर है और एट्मस्वेर में नीचे तरफ का डेंसर है तो लाइट फ्रॉम ए स्टार कमस डाउन देंस एर बेंड्स दालाइट मोर जैसे जैसे और नीचे आएगा उतना ज्यादा बेंडिंग होते चला जाएगा हर लेवल पेंडिंग हो रह क्लियर है यह पॉइंट समझा दिए क्यों होता है सभी याद रखना हम लोग टूर डेंसर हम लोग देखेंगे ठीक कहले हम लोग को एक डेंसर टूरी दिह को अबजेक्ट फार दिखेंगा यgefस की स्टार की केस में हम लोग आउक का है रेंसर्डिंश का है यागilles भाला ची अब our nearest star the sun also seems higher than it actually is यह चीज sun के साथ भी लागू होता है nearest star कौन है sun है और यह भी हम लोग को actual में जितना होता नहीं उसे ज़्यादा दूर दिखता है ठीक है चलो figure से तो समझा दिये अब तीसरा point में आते है advance sunrise and delayed sunset यह बड़ा मज़दार point है सूर्य उदय होने से पहले ही हमें सूर्य का नजारा देखने को मिल जाता है और सूर्य अस्त के पस्चात भी हमें सूर्य का नजारा दिखाई दे रहा होता है देगे कुछ ज़्यादा ही सुद्ध हिंदी हो गया बस इस तरह से समझ लो इसका figure actually में बना देता है अगर इस आई बुक में ना दिया हो तो चलो दिया हुआ है तो हम महनत नहीं करेंगे ये देखिए ये है horizon ठीक है event horizon black hole का एक part है horizon ही हम बोलते होरीजन बोलो horizon मेरे ही साब से proper pronunciation है देख ले न ये छोटा मोटा चीज इंडियन्स के लिए matter नहीं करता ठीक है अब horizon तुम्हारा ये horizon मतलब छितिज horizon का मतलब होता है छितिज छितिज भुक का नाम है मेरा एक फ्रेंड का नाम है ठीक है अब ये जो छितिज है ये जो horizon है ये अक्छली होता क्या है तुम दूर देखोगे नजर दूर दोड़ाओगे एकदम पहाड़ी या समुंदरी एरिया में कहीं पे भी खड़े हो जब दूर यहां पे सहर में नहीं दिखेगा यहां खली building दिखेगा ठीक है दूर खाली जगा पे जाओगे एकदम खूला मैदान जहां दूर दूर ता कुछ नहीं है तो तुमको एक ऐसा पॉइंट दिखेगा जहां तुमको लगेगा लैंड और आस्मान का जमीन और आस्मान का मिलन हो रहा है नहीं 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 उतना दूर क्या कहीं से भी दिख जाएगा अगर building में भी खड़ेगो एकदम तौचछत पे चले जाओ और चितिज देखने के लिए horizon देखने के लिए horizon is a point where the land and the sky appears to meet बहुत प्यारा सा लाइन होता है समुंद्र के किनारे देखेंगे तो बहुत प्यारा लगता है ठीक है परसनली कुछ महिना पहले गए थे तो बड़ा अच्छा से संसेट वगेरा देखते थे horizon पे ठीक है अच बड़ा खुबसूरत लगेगा पहार से भी यह बहुत खुबसूरत लगता है ठीक है पारसना पहार चड़ो जाके देखो फिर पारसना से horizon दिखता ही नहीं वहां से फिर बादल दिखता हम लोग बादल के उपर पहुंच जाते हैं ठीक है तो सीधा सा बात है वो अलग चीज है horizon को मतलब समझ गया ना ठीक है अब sun मान लो एक्शली में horizon के नीचे चला गया oder sunset के समझ भी यही होता sin paradise के समझना कि sun उपर आ रहा है और horizon पहुंचने से ठीक पहले ठीक है और sunset के समझ समझना के horizon को पार करके नीचे चला गया ठीक है sunset के ठीक बाद ठीक है अब इसका जो light ray इस तरह से आया atmosphere में enter किया तो हम लोग को इस तरह से enter किया अब जब यह इस तरह से enter किया एक तो अच्छा से बनाते है इसको यह इस तरह से आया जैसे ही अमारा atmosphere इंटर किया यहाँ पर reflection के वज़़े से यह मुढ गया जाना चाहिए तह कहा सीधा बट ये रिफ्रक्षन के वज़े से क्या हो गया मुड़ गया रेरे टू टेंसर आ रहा है तो अब बेसा बात है अब हमारा आख क्या है मासूम सा इसको इस पॉइंट पे लाइट मिला तो ये सन को कहा समझ लेगा सीधा तो ये सन को कहा देख रहा है यहां सन अक्षिल में कहा है नीचे का सन के समय सुरज उगने से पहले इस यहां दिखता हुआ है सुर पे नहीं है सुरज जूप चुका है शाला है बोला है चल लेता है कर दूनिया का हर चीज हमारे आखो को चल ये दोगा कर देता आंकों के साथ ठीक है छलावा है ये छलावा ठीक है everything is छलावा ठीक तो समझो ये सूरज वाला concept समझ में आया अब इसको वर्ट में एक बर समझा दिया जाए तो clear हो जाएगा अब क्या होता है कहां दिखता है कहां actual में होता है वह समझ में गए हो तो सिर्फ reason पर आते है it is due to the atmospheric refraction that we can still see the sun for about two minutes even after the sun has set below the horizon हम लोग को दो मिनेट बात तक दिख रहा होता है sun sun दो मिनेट पहले का है अब लेकिन आखों का धोका हम लोग को sun दो मिनेट के बात तक दिखता है ठीक है अब the time from sunrise to sunset is lengthened by about two plus two four minutes because of the atmospheric pressure तो इसलिए हमारा सूरा दिन चर्या अगर हम सूरज का निकलने से लेकर के सूरज का डूबने तक का बात करे तो सूरज कितने time तक हमारे लिए available था उसमें चार मिनेट का बढ़होतरी हो जाता है दो मिनेट उगने के समय और दो मिनेट दूबने के समय ठीक है अब the day would have been shorter by about 4 minutes if the earth had no atmosphere. हर दिन 4 minutes कम होता हर दिन में. दिन का हम बात कर रहे हैं, रात का नहीं. पूरा दिन कम्प्लीट डे में, ऐसा हम लोग दिन का बात करते हैं, तो मतलब हो गया, दिन और रात मिला देते हैं. यहां proper day का बात कर रहे हैं, जब sunlight होता है हमारे पास, वो actually 4 minutes कम होता अगर refraction नहीं हो रहा होता. अब लोगे सर 4 minutes, बस, क्या ही करेंगे 4 minutes का? बहुत important माहिने रखता है कभी कबार. चार-चार minute अगर तुम हर दिन मिला दो, 300 पैसे टीन्टू चार कर दो, एक साल में सोच लो कितना minute बढ़ गया? अब अई चीज़ 10 साल तक कर लो, तो सोच लो कितना दिन बढ़ गया? उसके वज़े से. तो बहुत यह 4-4 minute का values बहुत है. ठीक, तो the sun appears flattened या फिर oval at sunrise and sunset. ठीक है? अब the sun appears flattened और oval at sunrise and sunset. फ्लाटन मतलब थोड़ा सा चप्ता टाइप का दिखता हलका सा. या फिर oval shape, अंडा का shape. अंडा shape is oval shape. है ना? यह इसको बोलेंगे circle shape और इसको बोलेंगे oval, मतलब पूरा कुछ यादा ही हम बना दिये. इसको बोलेंगे oval shape. ठीक है? तो sun इससे में flattened या oval दिखता है. The apparent flattening of the sun's disk at sunrise and sunset is also due to, और ये भी क्यों होता है? Flattening जो हो रहा है, ये भी क्यों हो रहा है? due to refraction. ठीक है? अब यहाँ पर बोल दिया, बहुत अच्छा से समझा दिया. इसको ज्यादा मन नहीं था, बुक वाले को, तो बोल दिया, we will discuss this in detail in higher classes. ठीक है? वो थोड़ा सा, अब क्या है न, इसी चीज़ को अगर detail में पढ़ने आएंगे न, तो तुमको पूरा ऐज़ा, एक-एक point का अगर तुम देखोगे, उसके वज़े से थोड़ा सा shorten दिखता फ्लाटेन दिखता है इस तरह से, वो अलग केस है लेकिन, वो भी लेकिन अगर reason पूछ दे, क्यों, बता देएंगे, ठीक है? अभी के लिए तो खैर समाप्त करने दो, ये वाला topic हमारा हो गया समाप्त, ठीक है? अब आते है scattering of light, इसके वज़े से भी reasoning और assertion वाला question ही बने ठीक है? scattering of light होता क्या है बच्चा? बताइए? not splitting of light, मतलब बिखरने को एक तरह से, split होता है उसके बाद ही scatter करता एक तरह से, ठीक है? थोड़ा-थोड़ा सा फर्क है, थोड़ा माइनर-माइनर सा फर्क है, इसको समझना, scattering of light means to, देखो, definition देखो, तुम जो splitting of light बोल दिया, वो dispersion है, dispersion होता है, मतलब splitting of light होता है, उसके बाद light scatter करता है, उसके बाद वो scattering के वज़ा से spectrum बनता है, तीनो line, एक दूसरे, तीनो points एक दूसरे से related है, बट है बिल्कुल जुदा-जुदा, ठीक है? तो scattering actually में क्या हुआ? scattering of light means to throw light in various random direction, बतलब light ray का, एक single light ray का बिखर जाने को, हम लोग scattering करते हैं, या तो हो सकता है कि scatter, उसका, जो seven constituent of light है, वो लोग scatter करें, dispersion के बाद भी scattering होता है, या हो सकता है, single light ray ही scatter करते रहें, एक light है, यह इधर उधर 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 फैलते जा रहें, तो यह भी scattering का हिस्सा है, हमेशा scattering को splitting से मत जोड़ देना, scattering splitting में भी होता है, और scattering तुम्हारा single light ray का भी scattering होता है, जैसे rough surface से light टकराया, क्या किया, scatter किया, जैसे यह दिवाल, dot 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 dot, तुमको rough surface दिखेगा, अब इसी rough surface के वज़े से light ज़्यादा scatter कर रही जाता है, तो इस वज़े से हमको scattering दो, scattering में समझ में है, मतलब very good, light is scattered when it falls on various types of suspended particles in the path, रास्तदे में पढ़ने वाले बहुत सारे particles से, suspended particles मतलब अटका हुआ particles, जगो surface पे टकरा करके तो scatter करता ही है बाबी, लेकिन हावा में मौझूद बहुत सारा particles होता है, जैसे dust particles, air particles, ये सब भी suspended particles है, जो बड़ा-बड़ा particles होता है, उसको suspended particles बोलते है, जो completely हम लोगों को दिख जाए या फिर चलो ना भी दिखे लेकिन वो बड़ा particles होता है, air cup जो actually में mixture है, उससे ज्यादा बड़ा-बड़ा particles होगा, suspended particles clear होगा मेरे ख्याल से सबकों, ठीक है, light scatter क्यों करता है, ये इसका answer है, because, वो various types of suspended particles से वो रास्ते में टकराता है, और जितना ज्यादा ये suspended particles जितना ज्यादा बड़ा होगा, उतना ज्यादा वो light scatter करेगा, ठीक है, depending on the size of the particle, scattering can be of white sunlight as such, white sunlight का भी scatter कर सकता है, ठीक है, और of the colored lights which make up the white sunlight, अभी पता है ना, this person के बाद भी scattering होता है, या फिर white light का भी scatter हो सकता है, single white light भी scatter कर सकता है, ठीक है, अब आते हैं, अब हम लोग इसको scattering caused by earth's atmospheric phenomena, सबसे पहला प्यारा सा effect है, टिंडल effect, ये effect तुम लोग जरूर observe किया होगा, और ये हम guarantee देते हैं कि तुम लोग बहुत अच्छे से, और ये बहुत important, very very important topic होता है तुम लोग के लिए, टिंडल effect क्या है, अगर हम proper तरीके से बताए, कभी भी एक ventilator से, कभी भी एक ventilator से सुभा सुभा या किसी घर के छेद से sunlight को आते देखे हो, और वो sunlight तुम्हारा actually में एक तरह से फैलता हुआ तुमको दिखता है और उसमें बहुत सारा particles vibrate करते दिखता है, क्या होता है, हम लोग को यही इसी से परपता चलेगा, देखो यह इस तरह का effect को हम लोग टिंडल effect बोलते हैं, light ray क्या है न, हवा में मौझूद particles से क्या हुआ, तितिर बितिर हो गया, मतलब scatter कर गया, ठीक है, देखो definition एक बढ़ बढ़ लो, the scattering of light by particles in its path is called tindle effect, scattering of light by particles in its path, रास्ते में पढ़ने वाला particles से जब scatter कर जाए light तब उसको हम लोग tindle effect करते है, tindle effect मत समझ लेना, ठीक है, अब when a beam of sunlight enters a dusty room through a window, when its path becomes visible to us, तब हम लोगो वो रास्ता दिखने लगता है, sunlight तो ऐसे भी आ रहा होता है, अभी भी रोशनी है, light के वज़े से तो है, लेकिन अगर light बंद कर दे, तब भी sunlight आएगा, उसके वज़े से रोशनी है, लेकिन अभी हमको ऐसे में रास्ता नहीं दिखाई देता, लेकिन एक बर गंदा सा कपड़ा उठाओ और उसको जाड़ो, सारा dust particle दिखने लगेगा और अगर sunlight में ये काम कर रहे हो तो light तुमको अच्छे से light का रास्ता पता चलने लगेगा, अगर एक पतला सा hole करके उससे light पास होता है, तब तुमको light का रास्ता एकदम अच्छे से नजर आता है, देख लो यहां पर दिख रहा है न, light कहां से आ रहा है, देखके बता दोगे कि light किदर से आ रहा है, इस point से कहीं से निकल करके light आ रहा है, ठीक है, क्यों रास्ते में तो वो बहुत सारे particle से टकरा रहा है, ठीक है, चलिए इसको देखते हैं, अब, there's an example of tindle effect is the way a beam of sunlight becomes visible, ठीक है, अब tindle effect को हम लोग can also be observed when sunlight passes through a canopy of a dense forest, इसी को बोलते है, canopy, बहुत सारा dense forest घना जंगल है, उसमें बीच से एक रास्ता जो पेड़ एक तरह से ढख नहीं पाया, पत्ता ढख नहीं पाया, जो यह canopy है, canopy से हमको दिख रहा है, यह भी, here tiny water, droplets in the mist, scatter sunlight, और यहाँ पे dust particles ज्यादा role play कर रहा है, droplets of water, droplets of water, क्योंकि घना जंगल में, पानी का, atmosphere में, पानी humidity ज्यादा एक तरह से देखने को मिलेगा तुमको, तो पानी atmosphere में available है, तो dust particle एक tindle effect create करता है, और water droplets भी tindle effect create करता है, ठीक है, यह चीज़ तुम लोगों को समझ में आ गया होगा, तिंडल effect को discover कब किया गया था, in 1859, in an attempt to explain the blue color of the sky, उससे में explain किया जा रहा था, explanation दिया जा रहा था, कि sky का color blue क्यों होता है, कोई बदा सकता है, sky का color blue क्यों होता है, देखो blue का wavelength, blue मतलब violet समझ लो, violet blue नीचे का जो विब्यॉर का color है, विब्यॉर का जो वी आई बी color है, violet indigo blue, वो colors का wavelength होता है कम, और सूरत से तो white light आ रहा है, और red का wavelength होता है सबसे ज़्यादा, तो red color सबसे कम deviate होता है, और हमारे आखों तक पहुंचता है, ठीक है, और देखना, सूरज जब उगता है, और सूरज जब दूबता है, उसी के समय, हम लोगो sun जादा red दिखेगा, जब दोपहर में होता है, दोपहर का time होता है, तो sun हम लोगो white टाइप का दिखता है, white या फिर yellowish white, yellow या फिर white भी कह सकते हो, sun जब एक दम top पे होता है, आफ्टर लून के समय, ऐसा क्यों होता है बबू, देखो, जब सूरज हम लोग से बहुत दूर होता है, टॉप में रहेगा तो सबसे सामने होता है सूरज, और जब सबसे दूर रहता है, मतलब अस्त के सम है, उस समय क्या होता है, सूरज हम से बहुत दूर है, उस समय सबसे ज़्यादा reflection हो रहा होता है, तो red color उसमें से कम reflect किया और इसके वज़े से हमारे आखों तक आ गया, हम लोगो सूरज का color orange या red दिख रहा है, ठीक है, लेकिन जो blue color है, वो पूरा atmosphere में बिखर सा गया, blue color क दिखने लगा, यह होता है, असल कारण, ठीक है, violet, indigo, blue, तीनों का एक तरह सा, तुम समय लो mixture दिखता है, अब तुम proper sky का color बोलेगो तो तुम blue बोलते हो, नहीं, तुम indigo बोलोगे, नहीं, तुम violet बोलोगे, नहीं, तुम sky type का, sky blue color का दिखेगा, वो actually mixture होता है, ठीक है, आर्टिस्ट लोग से पूछना किस तरह से colors का combination बनाते है, ठीक है, तो यह जब टिंडल, blue color को बताया जा रहा था, तो टिंडल है, discovered that when a white light, टिंडल नहीं के कौन थे, scientist, टिंडल क्या किये, discover किये, अजीब हो गरीब नाम है, टिंडल, कौन अपना बच्चा का नाम टिंडल तो टिंडल discovered that when white light consisting of seven colors is passed through a clear liquid, having small suspended particles in it, then the blue color of white light having shorter wavelength, is scattered much more than the red color of color having longer wavelength. तो वो यह चीज़ discover किये, कि तुम्हारा blue color सबसे जादा scatter करता है, और red color सबसे कम. अब यह सा बात है, अभी तक समझ में आ गया होगा, सब को याद हो गया होगा, क्यूं ऐसा होता है, ठीक है, क्यूं ऐसा होता है, wavelength के कारें, ठीक, clear है concept यहां तक, अब टिंडल effect का actually में definition क्या है, और यह होता क्यों है, यह reason हमेशा या तरकन, this is because the tiny dust particle present in the air of the room scatter the beam of light in all around the room, ठीक है, इसलिए हम लोग को light का path दिखने लगता है, the blue colored light present in the white sunlight is scattered much more easily than the red light, और इसी के the blue light present in sunlight is scattered, एक number भी दे दिया है, 10 times जादा blue color scatter होता है, light जतना scatter करता है, उससे 10 गुना जादा blue color scatter हो जाता है, ठीक है, तो यह चीज़ है, concept बाद बिलकुल, देखो, main answer तिंडल effect का यह कानी खत्ब, और दो canopy से होता है, forest का वो यहाँ पर, बस main answer क्या है, reflection, main answer क्या है, reflection, ठीक है, अब अगला topic पर बढ़ सकते हैं, क्या, आप लोगों के इजाज़त होता हो, the color of scattered light, the color of scattered light depends on the size of the particle, ठीक है, कौन सा color होगा, scattered light का, वो particles के size पर भी depend करता है, जिससे वो टक्रा आ रहा है, ठीक है, यह एक बार समझो, the earth's atmospheric, atmosphere is heterogeneous mixture of minute particles, heterogeneous मतलब, जो non uniformly mixed हो, जैसे चीनी पानी घोले, तो वो homogeneous mixture है, लेकिन sand और water घोले, heterogeneous mixture है, completely mix होगा, क्या है, इदर उदर जहां तहां पहला होगा रहेगा, ठीक है, तो heterogeneous मतलब जो uniformly mixed now, तो एक बराबर पुरा मिला होगा है, कहीं पर oxygen जादा मिलेगा, कहीं पर nitrogen जादा मिल जाएगा, कहने का मतलब बता रहे, उसी तरह particles भी है, कहीं dust particles ज्यादा है, कहीं नहीं है, कहीं हवा बहुत clean ह है, जाओ पहाड़ों पे एकदम साफ सुतरा हवा मिलेगा, यही atmosphere का नीचे आजाओ, जाओ Delhi भूम में जाओ, साफ हवा से ज्यादा dust particles खाने को मिलेगा, ठीक है, तो सीधा सा बास है, these particles include suspended particles like dust, tiny water droplets and molecules of air, तीन मेंचीज, dust है, water molecules है, और molecules of air, ठीक, when light coming from sun strikes the particle, जब sun से आने व है, then what happens to the light depends on the wavelength, light के साथ क्या होगा, light के जिन्दगी का फैसला पॉन घरेगा, वो light का wavelength depend करता है, और दूसरा size of the particle जिससे वो टकराएगा, वो depend करता है, यह topic को हम लोग दो point में करेंगे, ठीक है, सबसे पहला point, जब light करे, अब तुनिये mobile रखे और यहाँ पे ध्यान जब light करे, number one, तुम्हारा टकराएगा, dust particle से, या फिर, dust particle and water droplets से, ठीक है, तब क्या होगा, यह हम लोग देखेंगे, और दूसरे point में हम लोग देखेंगे, जब air का molecule से light टकराएगा, ठीक है, air के molecule से light ray टकराएगा, ठीक है, तो यह दोनों point पहले समझो, बात नहीं, पहला point, तुम्हारा जो पहला point दिया हुआ है, कि जब dust particle या water droplet से light ray टकराएगा, तो light का जो wavelength होता है, उससे, यह इसका size, particles का size बहुत जादा होता है, particles का size क्या होता है, बहुत जादा होता है, ठीक है, एक तरह से तुम समझ लो, size of the particles is greater than the wavelength of light, अब जब size of the particles बड़ा है wavelength से, तो white light जब dust particle या water droplet से टकराएगा, तो वो उसका जो साथ color है, साथो एक साथ टकराएगा और एक साथ रिफ्रेक्ट करेगा, इसलिए इसमें white light साथ color में नहीं तूटता, white light, white light का ही रूप में रहता है, लेकिन जब दूसरे case में जो हम लोग पढ़ेंगे, कि air molecules, यानि कि जैसे oxygen का molecule है, nitrogen का molecule है, इससे टकराएगा न, तो इसमें जो size of the molecules है, ये actually में छोटा होता है wavelength से, अब क्यूंकि size of the molecules छोटा है wavelength से, तो इसमें जब light का rate अकराएगा, तो वो जो 7 color है, साथो अलग-अलग तरीका से refract होगा, और इसके वज़े से क्या हो जाएगा मेरा, blue color जो सबसे ज़्यादा refract होगा, वो ज़्यादा फैलेगा, समझ में आया, point पहले मेरा मतलब समझो, हम किस से denote किये, दो topic में बाटे, बहुत easy, रहो हम यहाँ पे तो easy कर दिये, ठीक है, पर्टिकल से और वो size wavelength से बड़ा होता है, ठीक है, इसके वज़े से पूरा white light एक साथ टकराएगा और एक साथ refract होगा, इसलिए इसमें white light अलग नहीं होगा, white light तुम समझ लो, यहाँ पे हम लिख दे रहे, पहला point में, white light remains intact, ठीक है, after, refraction, ठीक है, refraction के बाद इसमें, पहला case में, white light, white light ही रहेगा, दूसरा case समझो, air molecules का size, छोटा होता है wavelength से, ठीक है, इसलिए white light क्या हो जाएगा, white light will, white light will refract according, according to the wavelength of each color, ठीक है, जिसमें, सबसे ज़्यादा, blue color will, blue color will, deviate, the most, सबसे ज़्यादा, blue color deviate होगा, simple सा चीज़ है, समझ में आ गया, अब इसी चीज़ को, एक बार अच्छे से short में लिख लेना, तो तुम लोग को ये पूरा दो topic जो है न, complicated topics, ये अराम से तुमको समझ में आ जाएगा, तुम्हारे लिए बस easy कर दिये, देको लिखा हुआ यही है, पूरा white light same way में reflect होता है, due to this scattered light appears white, और इसी के वज़े से the different, ये 0.1 का बता रहे है, दो 0.1 में क्या था, एक बार फिर से अगर भूल गे तो यार करो, the dust particles and water droplets suspended in atmosphere are much larger, wavelength of light से बहुत बढ़ा होता है इसका particles, इसी लिए the different colors of white light are reflected by the dust and water particles in the same way, इसमें reflect होगा, same way से, इसमें reflection होगा, टकरा करके निकलेगा, उसमें घुशके नहीं निकलेगा, water में हो सकता है, water में घुशके reflect कर सकता है, ठीक है, लेकिन same way में करता है, due to this, the scattered light appears white, because it is still contains all the colors of the white light, तो इस तरह का when, so when white light falls on larger particles, जैसे dust और water, ठीक है, present in atmosphere, it does white light well falls on larger particles, it is scattered as such, so the scattered light appears white, तो वो किस तरह से फैलता है, जबको यही चीज़ long में दिया हुआ है, हम short में समझाएते, वो white, white ही रहता है, क्योंकि size, air और dust particle, sorry, dust particle और water molecules का size बड़ा होता है, wavelength से, इसलिए वो एक साथ ही पूरा white light को reflect करवाता है, जिसके वाज़े से white light, white light ही बना रहता है, समझ में आ रहा है बात, अब दूसरा point देखो, दूसरा point में मेरे को बोल रहा है, कि the air molecules, जैसे nitrogen oxygen जो gas का molecules है, हवा में gas भी तो है, उसका molecules are smaller than the wavelength of visible light, वो wavelength जो होता है visible light से, उससे इसका molecules छोटा होता है, जिसके वज़े से, अब इसके वज़े से होता कौन सा कारणामा है, देखो, ठीक है, since the different colors of white light have different wavelengths, अब white light का wavelength सबका अलग-अलग है, so, they are affected differently, वो सातो color, अलग-अलग तरीका से effect होगा, the lower wavelength light blues are scattered much more by the air, ठीक है, molecules, but the higher wavelength red are scattered much less, इसी लिए, thus, when the white sunlight falls on extremely small particles, ठीक है, it is not scattered as white light, ये white light के रूप में ना scattered हो करके कैसे होता है, it is not scattered as white light, क्या होगया भाई, अब ये थोड़ा सा, the molecules of air scatter mainly the lower wavelength of light, which have blue shades, और ये blue shades को ज़्यादा refract कर देता है, ठीक है, scatter कर देता है, ये दोनों चीज़ यहाँ पर से समझ में आया, ये देखो, इसका summary दिया हुआ है, the color of scattered light, color of, कौन सा scattering के बाद, कौन सा color देखने को मिलेगा, किस पे depend किया, देखो, the color of scattered light, the color of scattered light depends on the size of the scattering particles of the atmosphere, अगर dust और water होगा, तो the light, the atmosphere will scatter the light, as due to which the scattered light also appears, white light को white की रूप में scatter करेगा, ठीक है, अगर dust particles और water droplets होगा, तो, अगर extremely minute particles है, बहुत छोटा particles है, such as air molecules, जो होता है, in the air, yellow कैसे scatter करेगा, the atmosphere scatter, mainly blue light present in the white, sunlight, वो कौन सा light को scatter करेगा, blue को जादा scatter करेगा, दोनों concept समझ में आया, बहुत अच्छे से रटा गया होगा, मेरे ख्याल से, इतना बार हम repeat किये, वीडियो में यही चीज़ देखके, boring सा लगेगा, कि एक ही बार सर कितना बार बोल रहे है, लेकिन, क्योंकि offline में है, तो इसलिए हम को बार बार repeat करना पड़ा, कि यहीं पर याद हो जाए, दो ही case, फिर से final repetition, air और water particles में टकराएगा, white वाइट ही रहेगा, air molecules से टकराएगा, तो white कौन सा सबसे ज़्यादा, blue को scatter सबसे ज़्यादा करेगा, और यह क्यों होता है, क्योंकि air और water का size, wavelength के size से बड़ा होता है, और air molecules का size, wavelength के size से चोटा होता है, simple, summarized तरीके से हो गया, याद अब आते हैं अपना प्यारा सा टॉपिक, जो बड़ा मज़ा आता है कराने में, why sky appears to be blue, देखो simple सा logic है, अभी यही दो point पढ़ा है ना, इसी पर डिपेंड करता है, atmosphere में तीन तरह का चीज है, dust, water droplets, air molecules, sky blue नजर आने के पीछे हमको dust से, और water molecules से कोई लेना देना नहीं है, किस से लेना देना, dust भूल जाओ, water molecules भूल जाओ, air molecules जो बचा, उसी से काम करना है मेरे को, air molecules सबसे ज़्यादा scatter क्या करेगा, blue line, blue color को सबसे ज़्यादा scatter करेगा, और सबसे ज़्यादा scatter कर रहा है, उसका मतलब क्या हो जाएगा, हम लोग को पूरा अंबर नीला नीला दिखेगा, ठीक है, पूरा अंबर क्या दिख रहा हम लोग को, नीला नीला, ठीक है, the scattering of blue component of the white sunlight by air molecules, प्रेज एर molecules, देखना answer, not dust, not water, which one is the main culprit, air molecule is the main culprit, in the atmosphere, causes the blue color of the sky, गुनेगार, कल्पृत मतलब गुनेगार, असली गुनेगार कौन है, इस blue color के फैलने के पीछे, air molecules, क्या आप इसको अच्छे से सम्झाना पड़ेगा, क्यों depend करता, तुम लोग अब बाबा बन गया, इतना समझने के बाद, हम रीजन पूछ दे, क्यों तो तुम लोग बूलेगा, क्योंकि air molecules का size, चोटा है किस से, wavelength of light, wavelength of light से, बन गया बाबा, लगाते रहो MCQ में, एकदम common sense और answer करते रहो, ठीक है, तो, when sunlight, फिर भी इसका answer एक बार है, तो बुक में बता देते है, when the sunlight passes through the atmosphere, the most of the longer wavelength light, such as red, orange, yellow, etc., present in it, do not get scattered much, scattered होता है, बर जादा नहीं होता, ठीक है, by the air molecules, and hence, pass straight through, इसलिए हम लोग के पास, आखों में, सीधा प्यार से आ जाता है, the shorter wavelength blue light, is however scattered all around the sky, पूरा इस आस्मान में, बिखर सा जाता है blue color, जिसके वज़े से, हम लोग को, whichever direction we see, look, some of this scattered blue light, enters our eye, और जहां पे भी हम देखेंगे, चाहा इधर देखो, चाहा उदर देखो, हम लोग को, नीला नीला दिखेगा, ठीक है, since we see the blue light from everywhere, the sky looks blue, ये भी क्या है, आँखों का चलावा, हम लोग blue, आस्मान का color blue है नहीं, blue scatter करके बिखरा हुआ, हम लोग जिदर भी नज़े डालेंगे, खुले आस्मान में, तो हम लोग के आँखों में blue color enter कर रहा है, तो क्योंकि हमारे आँखों में blue color scattering के वज़े से enter कर रहा है, तो हम लोग को आस्मान में नीला मान लेता है आँख, बोलता है कि आस्मान भी क्या है, sky sky color का है, बट क्या सच में आस्मान sky color का है, नहीं, ठीक है, आगे बढ़े, बस, does the sky appear blue because the molecules in the air scatter blue part, और उसका scatter blue part of the sunlight much more than the scatter red light, ठीक है, अगर छोटा answer होगा, तो यही वाला last point लिख देना काम हो जाएगा, explanation रहेगा, उपर वाला ये वाला point लिख देना, ठीक है, जैसा तुम्हारा मन बर्जी, ठीक है, और अगर कुछ नहीं लिखना है, तो तुम अपना मन से बना के लिख सकते हो, तुम लोगो तो रटा गया है, बाबा बन ही चुके हो तुम लोग, इन outer space, अब यह दोला साम लोग मान लोग पृत्वी से बाहर निकल गया, तुमको रॉकेट में, जो दिवाली में हम लोग रॉकेट जलाते हैं, उसमें बांध करके जला के छोड़ दिये, तो तुम लोग सीधा कहां पहुच जाएगा, इलॉन मस्क का रॉकेट में बांदेंगे, ठीक है, दिवाली वाला रॉकेट इलॉन मस्क किस से बनवाएँगे, अभी लॉन मस्क बनाएगा तो वो सीधा तुम लोगो प्रित्वी के पार ले जाएगा ठीक है अब ये जैसे ही तुम्हारा अर्थ के पार जाओगे एट्मोस्फेयर पार कर गए तुम अब एट्मोस्फेयर है क्या हवा का मॉलिक्यूल्स एर मॉलिक्यूल्स है क्या नहीं है हम लोग वो सब चीज क्या दिखेगा काला, काला, atau भॉइड भी ने दिखेगा ब्लैक दिखेगा, और सूरज जो चमक रहा है वो किया दिखेगा वाइट दिखेगा, लाल पीयर कुछ नहीं दिखेगा उस उम्य सूरज बाहर का इस पेस से देखोगे तो एवरी चन्ना मामा देखो चाहे सूरत चाचा देखो सब कोई तुमको वाइट दिखेगा और जहां कुछ नहीं है लाइट वो ब्लैक दिखेगा एवरीधिंग इस ब्लैक और वाइट इन दे स्पेस इसे कलरफुल है कलरफुल भी आता है बहुत सारा चीज कलरफुल है बट वो सब अलग सा चर्चा है जो हम लोग को यहां दिखता है वो स्पेस में जाते साथ अपना रंग बदल लेता है देख लो कि इतना रंग बदलने वाला यह लोग है इसलिए बोलते हैं आख मासूम है इन दा आउटर स्पेस ठीक है इफ दा अर्थ अड़ अट्मोस्पेर तो स्केटरिंग वगेरा कुछ होगा नहीं बताने का जरूथ है नहीं दा आउटर स्पेस का एक्जामपल लेलो जैसे sky looks dark and black instead of blue sky हम लोग को dark दिखता है black दिखता है this is because there is no atmosphere containing air in the outer space to scatter sunlight since there is no scattered light to reach our eyes therefore हम लोग को क्या दिखता है dark या फिर black दिखता है बहुत important है ठीक है this is why astronauts who go to outer space find the sky to the dark and black instead of blue clear answer लेकिन वो लोग वापस से earth को देखेगा तो blue blue दिखता है earth वो लोग को blue दिखता है ठीक है क्योंकि अंदर में तो reflection के वज़े से पूरा blue light ठैला हुआ है तो हम वो लोग को earth जब देखता है तो प्यारा सा blue color का दिखता है अलग-अलग color जो color वहाँ पे reflection ज़्यादा हो रहा है वो depend करता उस पे सब का density वगरा अलग सब में reflection अलग mark जैसे red दिखेगा तुमको बाहर से सीधा सा बात है अब वो इसलिए देखता है ना क्योंकि दूल वगरा के मज़े से वहाँ का iron rich ज़्यादा है बहुत सारा और factors काम करता है उस पे अभी हम नहीं जाएगे वी नोग देंजर सिग्नल लाइट सा रेड इन कलर अब रेड कलर को हम लोग डेंजर सिग्नल के रूप में याद करते है यूस करते है इस इस बिकाउज रेड कलर having longer wavelength is the least scattered सबसे कम scattering red color का दुंद में भी fog में भी हम लोग को लाल कलर बहुत दूर तक दिख जाए अगर लाल कलर भी ना दिखे तो कोई कलर ने दिखेगा इतना तो fix है तो लाल कलर को इसलिए हम लोग डेंजर साइन के लिए यूस करते है तो fog और smog से लाल कलर भी बहुत कम से कम scatter होता है due to this red light can be seen in the same color even from a distance यह हो गया कहानी इसका खतम अब अगला topic है मेरा why sun appears red at sunrise and sunset sun हम लोगों को क्यों red दिखता है red कहलो या orange कहलो red orange टाइप का दिखता है थोड़ा सा ठीक है red विब्ग्योर में जाओगे तो yellow orange red का एक तरह से mixture दिखता है ठीक है तो सीधा सा बात है the sun and the surrounding sky appear red at sunrise and sunset because at that time most of the blue color present in the sunlight has been scattered out and away from our line of sight leaving behind the mainly red color in the direct sunlight that reaches our eyes अब यह चीज़ समझना संध्या बेला और सूर्य उदय का बेला में sunset और sunrise के समय क्या होता है कि जो blue color फैला हुआ है ना वो लोग और फैल जाता है इधर उदर बिखर जाता है तेक है तो उस समय तक पूरा बिखर चुका होता है इसलिए sun को जब हम लोग देख रहे हो तो यह sun के अगल पगल देख रहे होते हो वह ब्लू कलर का नामोनी sun नहीं होता है अब ब्लू कलर का नामोनी sun नहीं होता है तो मेरा हमको sun कौन सा दिखेगा reddish वही चीज लिखा हुआ है the sun in the surrounding sky appear red at sunrise and sunset because at that time most of the blue color present in the sunlight जो sunlight में present most of the blue color has been scattered out उस समय तक बहुत ज्यादा scattering होता क्योंकि अभी sun और ज्यादा दूर है तो और ज्यादा blue color उससे निकल के इधर उदर चला गया and away from our line of sight, leaving behind mainly red color और इसलिए सूरज उस समय क्या दिख रहा होता है red color का दिख रहा होता है in the direct sunlight beam that reaches our eyes simple सा answer है अब इसको और समझना है तो at the time of sunrise and sunset when the sun is near the horizon sun जब horizon के बगल में रहे या तो यहां या तो यहां और एक उपर का afternoon का भी case लिया है जब sun हमारे उपर होता है और यह sunrise का समय लिया है और यह sunset का समय लिया है ठीक है जब horizon में रहता है the sunlight has to travel the greatest distance यह बताये थे where at the time of at the time of sunrise and sunset when the sun is near the horizon the sun has to travel the light has to travel the greatest distance through the atmosphere to reach us और इसी प्रक्रिया के दौरान blue color बहुत जादा क्योंकि जादा दूर से आ रहा है तो जादा blue color यह हो जा रहा है scatter कर जा रहा है तो हम लोगो red दिख रहा है और यह जब afternoon जब overhead में रहेगा हमारा sun उस समय बहुत close यह distance देख लो बहुत shortest distance है तो इस समय blue color उतना scatter नहीं कर पाता और हमको सारा का सातो color सातो color दिखता है एक साथ इसलिए हम लोगो sun थोड़ा सा white type का यह yellowish type का दिखता है ठीक है यहाँ पे यही चीज़ बोला है देख लो sun appears white white ही बोलेंगे yellow भी नहीं बोलेंगे समझ में आरी यह बात very good during this long journey sunlight most of the shorter wavelength blue color present और इसी short journey के दोरान उसका shorter wavelength वाला blue color scatter out हो जाता है away from the line of sight so the light reaching us directly वो हमको क्या दिखता है longer wavelength वाला यानि कि red color due to which the sun appears red हो गया कहानी खत्ताम अब इसी कारण से the sky surrounding the rising sun उसके अगल बगल का भी red दिखने लगता है ठीक है और यह चीज़ तुम लोग समझ गया होगा कि why the sun appears white when it is overhead जब यह उपर में रहता है तो क्यों हमें sky दिखता है white दिखता है ठीक है क्योंकि इस समय when the sun is overhead at noon the light coming from the sun has to travel relatively shorter distance बता चुके है बस बुक में दिखा रहेगी कहा है shorter distance travel करता है जिसके वाज़े से atmosphere during this shorter journey of sunlight only a little bit of blue color of the white light is scattered हलका फुलका करता है तो ज्यादा फरक नहीं परता since the white light coming from the overhead sun has almost all its component ठीक है लगबग लगबग right proportion में therefore overhead sun appears white to us हलका फुलका blue light यह होता भी है उसके बाद भी हम लोगो वो यह वाला चीज white white type का दिखता है ठीक है अब experiment to study the scattering of light यह experiment है आप लोगो अपने से देखना है यह वाला चीज ठीक है कि एक source हम थोड़ा सा figure को समझा देते है ठीक है इसमें जो अंदर लिखा हुआ है वो सब आप एक बार पढ़ लोगे एक यहाँ पे source of light है देख लो यहाँ पे source of light है यहाँ पे convex lens लगा दिया गया अब क्या ह यह source of light से light जब निकला अलग-अलग direction में तो यह क्योंकि एक तरह से यह समझ लो focus पे रखा गया था तो यह light ray क्या हो गया parallel हो गया यह भी parallel यह तो सीधा जा रहा है principal axis पे तो सीधा ही चला गया बाकि सब क्या हो गया parallel हो गया जब यह सब parallel हुआ देखो यहाँ पे यह एकद वाटर रखे है containing suspended particles of sulphur यह collider solution है इसमें sulphur बीच-बीच में suspended particles के रूप में है है ना water है water में sulphur डला हुआ है ठीक अब sulphur से जब light टकराया तो यह white light इधर-उदर भागा तो यह white light का ही रूप रखेगा या किसी और चीज़ का रूप ले लेगा साथ कलर में से कोई दूसरा स्कैटर करेगा sulphur भी तुम्हारा क्या है यहां पर जो sulphur का particles है यह एक तरह से तुम्हारा एयर का पार्टिकल्स के जैसा बहुत चोटा size का होता है ठीक है और यह चोटा size का होने के वज़ए से wavelength से चोटा होता है इसका size ठीक है इस वज़ए से blue color क्या हो गया यहां पर जो तो रुख गया लेकिन बीच से जो circular hole से जो पास किया वह वापस से convex lens लगा करके एक बोड पे focus करवा दिये तो यहां पर जहां पर light focus किया उस जगा पर हमको red patch दिखने को मिला यह क्या बताता है कि sulfur के वज़ए से light टकरा करके scatter किया so blue light scatter हो गया अलग हो गया उससे तो इसलिए जो patch था वो red color का patch था ठीक है इसको एक बार अच्छे से read कर लीजेगा experiment आपको समझा दिया गया है proper notes बनाई है chapter का और MCQs को ध्यान में रख करके preparation करेगा करना है आप लोगों को ठीक है ताकि कोई तरह का गड़बर ना हो हाद